हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो चलो स्टार्ट करते हैं। आज एक बहुत ही डाउटेबल टॉपिक है और इस पे बच्चे जानना चाहते हैं, तो मैं आपको इसको फैक्ट रियलिटी में आपको बताते हूँ और आज, आज क्लियर कर दूंगा कि नीट easy होगा या डिफ़िकल्ट होगा 2022। इसकी जो कहानी है डिफ़िकल्ट या easy की वो स्टार्ट होती है, वैसे तो बहुत पहले से कहानी स्टार्ट होगी, पर एक्चुअल में जो है वो 2020 वाला जो नीट था, तो नवंबर में 5 नवंबर 2019 को आ, मद्रास हाई कोर्ट ने नीट वालों एनटीए वालों से पूछा कि इतना डिफ़िकल्ट पेपर आता है जिससे जो बच्चे कोचिंग करते हैं लाखों रुपए फीस देते हैं वही सिलेक्ट हो पाते हैं, जो बेचारा गरीब बच्चा है जो गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ता है उसका सिलेक्शन नहीं होता है, लगभग बहुत ही कम होता है, वो कहीं बेचारा यूट्यूब वगैरह से ऑनलाइन कोर्स वगैरह पढ़ लेता है तब होता है, इतना आसान नहीं है नीट। तो तभी से 2020 से या 2021 जो पेपर आया वो इतना आसान था। चलो अब 2021 में अगर बात करोगे neet 2021 की, तो इसमें फिजिक्स की अगर मैं बात करूं तो फिजिक्स की ऑन एन एवरेज अगर easy easy वाले क्वेश्चन की बात करोगे तो वो 50% थे यार, 50% बहुत होते हैं। और जो एवरेज क्वेश्चन थे जिनको एक एवरेज बच्चा भी कर सकता है, और इनको तो सभी लोग कर सकते हैं, और ये एक एवरेज बच्चा कर सकता है, वो लगभग 42% था। और जो डिफ़िकल्ट वाला जो क्वेश्चन थे, जो क्वेश्चन ये कौन करता है, वो 8% थे, वो वो करते हैं जो ऑल इंडिया 100 रैंक रखते हैं, जो टॉपर होते हैं, ठीक है। तो अब देखो कि यहाँ से आ, इस साल 2021 में क्या हुआ था, 2021 में देखोगे तो 720 में से 720, 720, थ्री स्टूडेंट थ्री स्टूडेंट ने 720 नंबर पाया था, जो कि एक आ, मतलब लेंदी कुछ क्वेश्चन ये जो 8% वाले थे ये भी ये भी इन्होंने कर लिया था। तो देखो तुम्हारे लिए क्या है, डिफिकल्ट हो या easy हो, ये बात आ, कहना सही नहीं है यार, ठीक है। हो सकता है कि ये जो ये जो लेवल है डिफिकल्ट वाला लेवल, कभी भी किसी भी साल अगर question paper बनाया जाता, जो प्रोफेसर बनाते हैं वो तीन कैटेगरी के क्वेश्चन होंगे ये, हो सकता है इसकी कुछ परसेंटेज घटा दी जाए, इसकी कुछ परसेंटेज घटा दी जाए, इसकी कुछ परसेंटेज बढ़ा दी। तो ये कहना गलत ही नहीं कि वो वाला पूरा पेपर ही डिफिकल्ट है। अरे मेरे भाई ये वाला सेक्शन तुम करो ना, हाँ तुम्हें ऑल इंडिया अगर फर्स्ट रैंक लाना है, अंडर हंड्रेड रैंक लाना है, तो तुम ये सेक्शन करो ना डिफिकल्ट वाला, वो तुम्हें पढ़ के लग जाएगा कि वो मेरे से होगा या नहीं होगा, या डिफिकल्ट वाला। इस पर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा एक आपके लिए। तो यहाँ से जो easy वाले क्वेश्चन है, अगर एवरेज वाले क्वेश्चन कर दोगे तो सिलेक्शन तो तुम्हारा अच्छी रैंक यहीं से हो जाएगा। तो ये जो क्वेश्चन है वो टॉपर के लिए होता है, अंडर हंड्रेड के लिए होता है। इसकी परसेंटेज थोड़ी सी बढ़ सकती है 2022 में। क्यों बढ़ सकती है? क्योंकि 2021 में जो है वो 720 720 और भी पंद्रह सात सौ पंद्रह सोलह नंबर बहुत सारे बच्चे पा गए थे यार। तो हो सकता है कि इसकी पॉसिबिलिटी बढ़े, बट तुम्हारे लिए क्या करना है कि ये वाला जो सेक्शन है वो अटेम्प्ट करो। तो डिफ़िकल्ट और easy पर बिल्कुल नहीं जाओ, मन लगा के अच्छे से पढ़ाई करो, मोटिवेटेड रहो, एनर्जेटिक रहो और मेरे चैनल से जुड़े रहो, क्योंकि इस पर नीट के और जेई मेंस और जेई एडवांस के आने वाले टाइम में बहुत सारा क्वेश्चन आ रहा है। तो thanks for watching this video और अपना बहुत ख्याल रखो।